Hello friends, welcome to our YouTube channel JK students corner. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा JKP Border Battalion के वेटिंग लिस्ट या जो उनका भी प्रोसेस चल रहा है वहाँ पे अगर ज्वाइनिंग की बात की जाए या मेडिकल की बात की जाए, पूरी डिटेल वीडियो होने वाली है। इस वीडियो में आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना, ताकि आपको हर एक जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई यहाँ पे मेडिकल का क्या होगा, मेडिकल में कितने कैंडिडेट्स को लिया जाएगा, क्या मेडिकल आसान होता है या टफ होता है। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों, आज मैं आपके यहाँ पे जो है सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पे ज्वाइनिंग कब होने वाली है। तो देखो, यहाँ पे सबसे पहले जो है गर्ल्स का प्रोसेस चलेगा। जब गर्ल्स का पूरा मेडिकल हो जाएगा, अभी उनका मेडिकल स्टार्ट हो रहा है, तो उनके जो है मेडिकल जब भी जब सभी लड़कियों का हो जाएगा, उनका जो शिफ्ट वाइज लिया जाएगा, शिफ्ट वाइज लिया जा रहा है। तो जैसे ही सब गर्ल्स का मेडिकल कंप्लीट होता है, उसके बाद जो है बॉयज़ की बारी आएगी। अभी पहले गर्ल्स का होगा, गर्ल्स का हो रहा है। अगर पहले भी होता है बॉयज़ का तो मैं आप तक वीडियो लेके आऊँगा, मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूँगा अगर कोई अपडेट आता है तो। फिलहाल तो अभी गर्ल्स का मेडिकल हो रहा है, तो उसके बाद आपका मेडिकल होगा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है सबके दिमाग में आ रहा होगा कि क्या जिन लड़कियों का मेडिकल हुआ उनमें से कितनी लड़कियां जो है मेडिकल फिट हुई और कितनी लड़कियां मेडिकल अनफिट हुई। तो देखो, यहाँ पे जो अभी कोई कंफर्म पता नहीं लगा है, पर यहाँ पे मैं एक बात और आपको बता देता हूँ कि गर्ल्स का, पुलिस का तो बिल्कुल ईजी होता ही है मेडिकल, बट गर्ल्स का जो है बिल्कुल ईजी मेडिकल होता है। तो यहाँ पे गर्ल्स का जो है ज़्यादा टेंशन नहीं रखना है। अगर किसी की बोन्स वगैरह फ्रैक्चर है, इस ऐसा मैंने पहले वीडियो में बताए थे एक बार कि गर्ल्स अगर किसी का बोन फ्रैक्चर है तो वो मेडिकल अनफिट हो जाता है। तो एक कैंडिडेट ने जो है कमेंट भी किया था वहाँ पे कि जब उसका बोन फ्रैक्चर होगा तो वो फिजिकल कैसे क्वालिफाई कर सकती है। अरे भाई, ज़रूरी नहीं कि लेग का ही बोन फ्रैक्चर हो जाए, किसी और बोन का भी हो सकता है, बाजू का हो सकता है या किसी का, तो उसकी वजह से भी जो है मेडिकल अनफिट होते हैं। आपको जो है मेडिकल के रिलेटेड बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए। अगर आपकी सारी बोन्स बिल्कुल ठीक हैं, आपकी आंखें ठीक हैं बिल्कुल, ऐसा नहीं कि आर्मी की तरह आंखों का मेडिकल टफ होता है, आपका बिल्कुल ईजी मेडिकल होगा। आपका सिर्फ एक अगर बोन वगैरह फ्रैक्चर है तो आपको मेडिकल अनफिट किया जा सकता है। उनकी जगह जो है वेटिंग लिस्ट वालों को लिया जाएगा। अब जो है यहाँ पे हम बॉयज़ की बात कर रहे थे, बॉयज़ की बात पे आ जाते हैं। यहाँ पे जो है जैसा कि रिजल्ट तो आउट हो चुका है, अब इनकी जो है वेटिंग लिस्ट की बारी है। यहाँ पे पहले मेडिकल होगा, उसके बाद वेटिंग लिस्ट वालों को लिया जाएगा। तो मेडिकल में जो है कैसा रहेगा, कितने कैंडिडेट्स को लिया जाएगा, अगर इस पे बात की जाए तो यहाँ पे जो है आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेडिकल थोड़ा टफ होगा गर्ल्स से, बट आर्मी से बिल्कुल ईजी होगा। आर्मी का मेडिकल आपने अगर देखा होगा, अगर आपने भर्ती दी होगी तो बिल्कुल टफ मेडिकल होता है, बिना वजह भी निकाल दिया जाता है। तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपका मेडिकल जो है थोड़ा ईजी होने वाला है। अब अगर बात की जाए कि ज्वाइनिंग कब तक होगी, तो यहाँ पे जो है जैसे गर्ल्स का हो जाएगा उसके बाद जो है बॉयज़ का प्रोसेस होगा और जल्दी जो है ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब जो है जल्दी आपको ये प्रोसेस कंप्लीट होते हुए दिखेगा और उसके बाद जो है JKP कांस्टेबल की भर्ती भी जो है आ सकती है। आ सकती नहीं है, हंड्रेड परसेंट आएगी। इसके बाद ये प्रोसेस कंप्लीट होता है, उसके बाद आपको भर्ती देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, मैं उस पर जो है वीडियो लेके आऊँगा ताकि आपको जो है पूरी इन्फॉर्मेशन दे सकूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।